हेलो हाय नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, कैसे सब हाल चाल। आशा करता हूँ सब अपने जीवन में व्यस्त, मस्त और स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी को और मजबूत करने के लिए SK Study Academy लेके आए हैं आपके लिए सीईटी ग्रेजुएशन में आने वाले हूबहू टॉप एमसीक्यू प्रश्न, जो कि आपको इस एग्जाम के लिए नहीं बल्कि आने वाले राजस्थान के सारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट होंगे। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि जितनी भी हमने ये टॉप एमसीक्यू यूट्यूब पर सीरीज चलाई है उसमें से ऐसे क्वेश्चन, बहुत ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपको सीधे एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और आ, आ, इसी की तर्ज पर कड़ी मेहनत करने वाले विद्यार्थियों के लिए SK Study Academy लेके आए हैं आपके लिए एक एप्लीकेशन, जिसका लिंक इसका वीडियो का लिंक के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहां से जाइए डाउनलोड कीजिए, क्योंकि इस SK Study Academy का मुख्य उद्देश्य और आखिरी उद्देश्य यही है कि राजस्थान में बैठे हुए हर विद्यार्थी को क्वालिटी और अफोर्डेबल, गुणवत्तापूर्ण और वहनीय शिक्षा उसको प्राप्त हो। तो चलते हैं बिना किसी समय गवाए आज के पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है, जब मैग्नीशियम को हवा में जलाया जाता है तो यह पाउडर जैसी राख बनाता है जिसे पानी में घोलने पर जलीय घोल बनाता है। आप इस जलीय घोल को किस प्रकार वर्गीकृत करेंगे? यानी कि अगर आप मैग्नीशियम को पानी में मिलाते हैं उसका जलीय घोल बनता है तो उस घोल की प्रकृति क्या होगी? अम्लीय होगी, तटस्थ होगी, बेसिक होगी या भविष्यवाणी नहीं की जा सकती? इसका सही उत्तर आप वीडियो को पॉज करके दे सकते हैं। जैसा आप जानते हैं कि पीएच का मान अगर सात से ज़्यादा होता है तो उसको अपन बेसिक या क्षारीय की कैटेगरी में रखते हैं। तो अगर मैग्नीशियम को राख में बनाकर पानी में घोलते हैं तो उसकी प्रकृति भी बेसिक या फिर क्षारीय हो जाएगी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो पहले प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन सी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन को नहीं दर्शाता है? आपको नहीं बताना है कि रासायनिक परिवर्तन कौन सा नहीं है। पहला है पत्तियों को जलना, दूसरा अंगूर का किण्वन, तीसरा ताजे कटे केले का बुरा हो जाना, तीसरा और चौथा है पानी का जम जाना। तो सब इसका सही उत्तर बताना आपको। इसका सही उत्तर आप वीडियो को पॉज करके दे सकते हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, पानी का जम जाना एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है क्योंकि ये भौतिक परिवर्तन है। पत्तियों का जलना, क्योंकि पत्तियां जो रासायनिक परिवर्तन होता है वो ऐसे होते हैं जो कि अपनी मूल अवस्था में नहीं आ सकते। पत्तियां अगर जल जाती है मूल अवस्था में नहीं आएगी। अंगूर का किण्वन, फर्टिलाइजेशन ऑफ ग्रेप्स, यानी कि अगर अंगूर और जो सड़े हुए अंगूर होते हैं उनसे शराब बनती है तो वापस वो अंगूर नहीं बन सकते। और ताजे कटे केले को बुरा हो जाना, कटा हुआ केला वापस केला नहीं बन सकता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आतिशबाजी का विस्फोट किस प्रकार का परिवर्तन है? पटाखे फोड़ते दिवाली पे, वो बताना है कि आपको विस्फोट किस प्रकार का परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, कोई परिवर्तन नहीं, परिवर्ती परिवर्तन। इसका सही उत्तर आप वीडियो को पॉज करके दे सकते हैं दोस्तों। जैसे आपने बता, जैसे मैंने अभी बताया आपको कि जो रासायनिक परिवर्तन है वो वापस उसको मूल अवस्था में नहीं आ सकता। अगर पटाखा फोड़ेंगे तो वो पटाखा वापस फूटने के बाद अपनी मूल अवस्था में नहीं आएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, रासायनिक परिवर्तन।
ऑप्शन बी इसका सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब खराब भोजन, जब भोजन खराब हो जाता है तो रासायनिक परिवर्तन में परिणाम स्वरूप उसमें से दुर्गंध आती है, यह किस प्रकार का परिवर्तन है? इस पर, इसको क्या नाम दिया गया है? पहला जंग लगना, दूसरा बासिप, तीसरा क्रिस्टलीकरण, चौथा संक्षारण और डी और ई है अनुत्तरित प्रश्न। इसका सही उत्तर आप बताना दोस्तों आपको। इसका सही उत्तर है बासिप। जब भोजन खराब हो जाता है उसमें से अलग प्रकार की दुर्गंध आती है, उसमें बैक्टीरिया आ जाते हैं, ठंडे चीज़ों में हमेशा बैक्टीरिया जल्दी आते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, बासिप कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? लकड़ी के लट्ठों को टुकड़ों में काटना, फल का पकड़ना, पत्तियों से खाद्य का निर्माण करना, अम्ल और क्षार से लवण का निर्माण करना। इसका सही उत्तर आप वीडियो को पॉज करके दे सकते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, लकड़ी के लट्ठों को टुकड़ों में काटना। ये एक भौतिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन में हमेशा जो वस्तु होती है उसको काटने जलाने पर उसका जो मूल रूप है वो नहीं जाता है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, लकड़ी के लट्ठों को टुकड़ों में काटना। लकड़ी को टुकड़ों में काट रहे हैं इसका मतलब लकड़ी है ना वो तो। तो चलते हैं इसके नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। महिला महिला अधिकारों और विवाह के संबंध में अठारह सौ इकसठ तक किए गए निम्नलिखित में से विधायी उपाय कौन कौन से हैं? आपको बताना है कि जो महिला अधिकारों विवाह से संबंधित जो अठारह सौ इकसठ में जो निम्न उपाय किए गए थे उनमें से कौन कौन से हैं? अंतर्जातीय विवाह की अनुमति, दूसरा उत्तर उत्तराधिकार के मामले में बेटी के बेटे के समान माना जाएगा, पुरुषों और महिलाओं दोनों को समान पारिश्रमिक दिया जाएगा और महिलाओं का अनैतिक व्यापार अवैध होगा। इसका सही उत्तर बताना दोस्तों आपको। इसका सही उत्तर होगा अंतर्जातीय विवाह की अनुमति दी गई, ठीक है, अठारह सौ इकसठ में। दूसरा, क्योंकि उस टाइम शारदा एक्ट पास हुआ था जिसमें जो महिलाओं की आय है वो, महिला की जो आयु है वो बारह से बढ़ाकर सोलह कर दी गई थी। दूसरा है उत्तराधिकार के मामले में बेटी को बेटे के समान माना जाएगा, यस, उसको जो प्रॉपर्टी है, एनेक्सेशन ऑफ प्रॉपर्टी, जो विरासत में प्रॉपर्टी मिलती है उसमें बेटी को बेटे के समान अधिकार दे दिए गए थे। आगे चलते हैं, पुरुष और महिला दोनों को समान पारिश्रमिक, नहीं, ये नहीं था। क्यों? जो इक्वल वेज और इक्वल वर्क है जो संविधान में दिया गया है, वहां पर उस टाइम अठारह सौ इकसठ में ये नियम नहीं था, तो पुरुषों और महिलाओं को दोनों को अलग-अलग पारिश्रमिक मिलता था। आगे चलते हैं, महिलाओं को अनैतिक व्यापार अवैध होगा, तो वहां पर कभी-कभी अनैतिक व्यवहार जो कि E I C East India Company महिलाओं का अनैतिक व्यवहार को घोषित उसने लीगल कर रखा था, तो ये भी अवैध नहीं था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए यानी पहला और दूसरा ही सही है। इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है, आत्मसम्मान आंदोलन, कौन सा आंदोलन है? आत्मसम्मान आंदोलन के तहत कौन सा साधन अपनाया गया? पहला, उच्च वर्गों के खिलाफ हिंसक विरोध प्रदर्शन। दूसरा, ब्राह्मण पुजारियों के बिना विवाह को औपचारिकता निभाकर उनकी स्थिति को कमजोर कराना। तीसरा, मंदिरों और ब्राह्मणों के निवास स्थानों का बहिष्कार करना। इसमें आपको सही उत्तर बताना है कि आत्मसम्मान आंदोलन के अंतर्गत क्या किया गया था। इसका सही उत्तर आप वीडियो को पॉज करके दे सकते हैं। इसका सही उत्तर होगा कि उच्च वर्गों के खिलाफ हिंसक विरोध प्रदर्शन। जी नहीं दोस्तों, ये नहीं था। दूसरा, यह जो आत्मसम्मान आंदोलन था ये पर्टिकुलरली ब्राह्मण पुजारियों के अगेंस्ट में चलाया गया था। तो दूसरा ऑप्शन है ब्राह्मण पुजारियों के बिना विवाह की औपचारिकता निभाकर उनकी स्थिति को कमजोर किया गया, ये इसका सही है। तीसरा है मंदिरों और ब्राह्मणों के निवास स्थानों को बहिष्कार। नहीं दोस्तों, ये मंदिरों से संबंधित नहीं था। तो इसका ऑप्शन केवल दो है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो ही सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय यानी हाईकोर्ट अवश्य होगा? अनुच्छेद 213 के अंतर्गत, अनुच्छेद 214 के अंतर्गत, अनुच्छेद 218 के अंतर्गत या अनुच्छेद 223 के अंतर्गत। आपको इसका सही उत्तर बताना दोस्तों। इसका सही उत्तर की बात करें तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद 214। अनुच्छेद 214 कहता है कि प्रत्येक राज्य में एक हाईकोर्ट, एक उच्च न्यायालय तो अवश्य होगा ही होगा। इसका प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। संविधान के कौन से अनुच्छेद अधीनस्थ न्यायालयों से संबंधित है? आपको अनुच्छेद बताना है जो कि अधीनस्थ न्यायालय सबऑर्डिनेट जो डिस्ट्रिक्ट में होते हैं ना कोर्ट, उनसे संबंधित है। अनुच्छेद 214 से 31, अनुच्छेद 227 से 232, अनुच्छेद 233 से 237, अनुच्छेद 234 से 240। इसका सही उत्तर बताना दोस्तों आपको। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, 233 से 237 तक अनुच्छेद ऐसे हैं जो कि अधीनस्थ न्यायालय यानी कि डिस्ट्रिक्ट या सबऑर्डिनेट कोर्ट जो कि हाई कोर्ट के अंडर आते हैं वो उनसे संबंधित है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान राज्य का उच्च न्यायालय जहां कहां अवस्थित है? जहां नहीं है दोस्तों, ये, ये कहां है, कहां अवस्थित है? जयपुर, जोधपुर, अजमेर, बीकानेर। राजस्थान एक ऐसे राज्य में आता है जो कि जिसकी राजधानी जयपुर है, लेकिन उसका जो उच्च न्यायालय है वो अलग है, जैसे कि असम में होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, इसका ऑप्शन बी सही है। तो ये थी टॉप एमसीक्यू सीरीज के टॉप क्वेश्चन जो कि आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। मिलते हैं टॉप एमसीक्यू सीरीज के यूट्यूब के सीरीज के नेक्स्ट पार्ट में। इसकी जो प्लेलिस्ट का जो लिंक है मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, साथ ही SK Study Academy app का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां जाइएगा और उसे डाउनलोड कीजिए और हमें हमारी इस मुहिम को, इस पवित्र उद्देश्य को सफल बनाने में आपका योगदान दीजिए, क्योंकि आपका ही योगदान होगा शेयर करने में। शेयर करोगे तो हमारा मोटिवेशन मिलेगा और हम भी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँच पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपनी तैयारी को और मजबूत कीजिए। Thank you.